हाय, आज है भाई साहब बहुत ही स्पेशल वीडियो। होस्ट मैं हूं ना, मेरे को करने थे Intro, ठीक है भाई। जी हाँ, मैंने सोचा कि कब तक नल्ले रहकर एक चैनल पे अपनी बेइज्जती करवा करवा कर जीवन व्यतीत करूंगा। तो welcome to TOBA'S PODCAST. जी हाँ, और ओजेश जी, आपको मेरे इस world number one podcast show पे पहले गेस्ट होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, तो बताइए आपको कैसा लग रहा है? अच्छा तो लग रहा है, लेकिन ये वर्ल्ड नंबर वन का। तो चलिए फिर इस बातचीत को शुरू करते हैं और we have a bunch of topics to talk about. हम सबसे पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले हैं और फिर धीरे धीरे करके हम नॉन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तक पहुँचेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक से स्टार्ट करना चाहूँगा मैं, जो हमारे पाजी घराने के पंडित श्री यो यो हनी सिंह जी का एक बहुत ही धमाकेदार कमबैक हुआ है। उन्होंने एक बहुत ही तगड़ा मास्टरपीस लेजेंडरी गाना kalaastar रिलीज़ किया है। उस गाने के बारे में आपका क्या कहना है, आप प्लीज़ बताएं हमें और अपने दर्शकों को। देखिए, being that kind of a listener, जो हनी सिंह जी के गाने सुन जब आए थे, उनके जो ट्रेंडी वाले गाने आए थे, जब 2010 वाले 9-8 के टाइम के जो गाने थे, डोप शोप, ब्राउन रंग और अंग्रेजी बीट वाले जो गाने थे इनके, तो तब ये जो गाने आए थे तब सुन के मेरे को उतना मज़ा तो नहीं आता था, ठीक है। I was not a very big fan of these songs, क्योंकि कहीं ना कहीं लिरिक्स की समझ थी उस टाइम भी मेरे को कि ये अजीब गाने हैं यार, ये मेरे टाइप के गाने नहीं, ये दारू वारू हैं, लौंडियाबाजी, ये मेरे टाइप के गाने नहीं है, अपन को नहीं करने, मेरे को सुनने ही नहीं, अपने कानों में नहीं डालने ये गाने।
सही बात,
बट चले जाते थे गानों में क्योंकि दे वर नॉटी सॉन्ग्स, छेद देख के कहीं, I mean छोड़िए। तो जो है उस टाइम पे मेरे को नहीं मज़ा आता था, but now when I look at those songs तो मेरे को लिरिक्स चाहे जैसे भी हो, मेरे को लगता है कि लिरिक्स चाहे जैसे भी रहे हो, but they were catchy songs, ठीक है, दे वर गुड सॉन्ग्स। हाँ, कैची सॉन्ग्स की कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो बिल्कुल कैची, कैच मसाले भर भर के एकदम थे वो गाने, ठीक है। अब उन गानों को देखूँ मैं और ये kalaastar, kalaastar जो भी है उसको देखूँ तो मैं कहूँगा कि it still hasn't reached that level, it still is an average song उन गानों के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो। जी हाँ, क्योंकि उन्होंने ही सेट किया है लेवल, हनी सिंह जी ने ही अपने गानों का लेवल सेट किया है। दस साल पहले जो वो बनाया करते थे, जो था उनका जो प्राइम था, उस प्राइम से तो ये आसपास भी नहीं है। अगर हनी सिंह, हनी सिंह के फैंस ये कहें कि हाँ इन्होंने अब वैसे ही गाना बना दिया है, मतलब अंग्रेजी बीट वाले टाइम, ब्राउन रंग वाला टाइम वापस आ गया हनी सिंह का, ये वो गाना है, ये वैसा ही गाना है एकदम, अम, तो भाई तुम खुद ही अपने आर्टिस्ट को, अपने गुरु, अपने पंडित जी को गिरा रहे हो कि वो इतने में ही सेटल हो जाए बस, वो और थोड़ा और अच्छा इसको अपग्रेड ना करें, ऐसा तुम खुद ही करवाने की कोशिश कर रहे हो।
सही बात।
तो I won't say being a natural, being a neutral singer, singer नहीं, बीइंग अ न्यूट्रल लिसनर, मैं ये कहूँगा कि it still is an average song, it's a good song, but उनके लेवल का नहीं है गाना, जो उनका प्राइम था ना उस लेवल का गाना नहीं है ये।
तो आप बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि पाजी श्री यो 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 हनी सिंह जी का कमबैक नहीं हुआ है। नहीं, कमबैक की बात मैं करूँ तो जी हाँ, definitely it's a comeback, it's definitely a comeback, क्योंकि जो वो अभी बना रहे हैं, वो जो बनाया तो उन्होंने ना, गीले मूजे को निचोड़ के जो बनाए उन्होंने गाने, काखा गा और क्या था वो, टोनी कक्कर जी के साथ एक गाना बनाया था उन्होंने, उइमा उइमा, वो जो थे गाने उनसे तो बहुत बेटर है ये। तो उस लिहाज से अगर मैं देखूँ तो yes it's a comeback, it's definitely a comeback. But prime को देखूँ अगर मैं इनके, तो he still needs to do work और उनको अभी और ऊंचाई पे जाना है, अगर प्रॉपर कमबैक करना है उनको। तो मैं ये कहूँगा कि अभी बीच में है कहीं, थोड़ा और ऊपर जाना पड़ेगा। Yes, being a critic and being a neutral listener, ये कहूँगा मैं तो, ठीक है, एंड बीइंग ऑनेस्ट। ओके साले, देखिए बदतमीजी, ये, ये क्या कर रहे हैं आप? एक बहुत ही सीक्रेट इन्फॉर्मेशन देनी है आपको कान में, तो उसके लिए कैमरा बंद करना पड़ेगा।
हो।
तो चलिए फिर अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और Instagram के बारे में बात करते हैं, ठीक है। आप हैं एक्टिव हैं आप Instagram पे? जी जी बिल्कुल, वो तो हम सब ने देखा कि आप कितने एक्टिव हैं Instagram पे। वो पागल है क्या तू, वो मत डाल दी इसमें।
ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ।
या तो हम सब हैं। तो वहाँ पे आपने एक ट्रेंड नोटिस किया होगा कि कुछ लोग एक, एक सिंगर को पकड़ते हैं और उनके काफ़ी सारे गानों के टाइटल्स को उठा के एक गाने में डाल देते हैं और उससे एक, एक नया लिरिक बना देते हैं, है ना।
बन जाओ मेरे साथिया।
What if all the titles of Sonu Nigam songs were in one song? What if all the titles of KK और अरिजीत और Jubin Nautiyal titles were in one song? ये ट्रेंड जो बन रहा है, ये इसके बारे में आपके क्या ख्याल हैं, ये बताइए आप। जी देखिए, बीइंग वेरी ऑनेस्ट, इस ट्रेंड का तो मेरे को तो सेंस ही नहीं समझ में आता कि ये क्या है। उन्हीं के गानों, किसी एक सिंगर के गानों के सारे टाइटल्स को मिला के तुमने भर दिया एक गाने में, ठीक है, रिदम में बिठा दिया, कॉम्पोजिशन में बिठा दिया, बट क्या वो लिरिक बन रहे हैं? क्या उनका कुछ मतलब निकल के आ रहा है? क्या ये चीज़ तो कोई भी कर सकता है यार, इसमें क्या तुमने है, कौन सी कलाकृति मार दी इसमें तुमने ये एक चीज़ करके? क्या कलाकार बन गए, Kalaastar है, ये चीज़ बना के तुमने क्या उखाड़ लिया? अरे कुछ सेंस बने ना उस चीज़ की, कोई नैरेटिव बने, कोई कहानी बने ना उस चीज़ की, सेंटेंस बने ना एक, सही बात।
बन जाओ मेरे।
लोग मतलब लाइक कर रहे हैं लोग ये चीज़, मेरे को समझ नहीं आया इसका सेंस ही नहीं समझ में आया मेरे को इस ट्रेंड का। कुछ बनाओ उसके बाद उस चीज़ का कोई मतलब बनाओ, उस चीज़ का कोई सेंटेंस बनाओ उसका। ये कला तब होगी जब उन सारे टाइटल्स को मिला के तुम एक प्रॉपर सॉन्ग बना डालो ना, तो होगी कला। ये नहीं कि बस फिट कर दिया रिदम में, बस लाइन में फिट कर दिया है, कॉम्पोजिशन फिट कर दिया, हम बन गए भाई कलाकार बन गए हम, बहुत ज़्यादा हम, ओ my God talent. नहीं, ऐसे नहीं है कि ना, अभी तक मेरे को तो ऐसा कोई नज़र नहीं आया है जिसने प्रॉपर लिरिक बिठाने की कोशिश की हो, बस वर्ड्स फिट कर दिए, टाइटल फिट कर दिया, हो गया, धुन में फिट कर दिया, बस हो गया है। ये तो अजीब है, सही बात।
कुछ कुछ हद तक बैठता है, एक सेंटेंस एक आधा सेंटेंस बन जाता है, बट अगले सेंटेंस में फिर नया ही शुरू हो जाता है कुछ। वो अजीब है, लबों को लबों से क्या मुझे प्यार है, ये सेंस नहीं बन रहा है यार। सेंस बनाओ इस चीज़ का, कुछ मतलब बनाओ इस चीज़ का कि एक एम नज़र आए कि क्या विजन था तुम्हारा ये चीज़ करने के पहले। तो ये चीज़ तो मेरे को नहीं नज़र आई, जब सेंस नहीं सेंस नहीं नज़र आई बेसिकली। जी ओके, that's very clear. तो ठीक है, फिर हम अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं सीधा। तो Animal मूवी का टीज़र आपने देखा ही होगा अभी। आ, उसमें एक गाना रिलीज़ किया उन लोगों ने, हुआ मैं नाम का गाना, राघव चैतन्य ने गाया है और मनोज मुंतशिर जी ने लिखा है और प्रीतम जी ने कंपोज किया है।
हुआ मैं हुआ मैं।
क्या कहेंगे उस गाने के बारे में आप? हाँ, ये मैं कहूँगा कि it's a good song. Raghav Chaitanya ji ने गाया भी बहुत अच्छा है। और पहले तो मैं ये कहूँगा कि I was surprise कि ये प्रीतम का गाना है। It's a very different song, क्योंकि जब मैंने सुना ये गाना और मैंने नाम नहीं पढ़ा था कंपोज़र का, तो मुझे लगा था कि ये ए आर रहमान जी का गाना, ये साउंड वैसा ही कर रहा है। It's a very different kind of a composition. अगर प्रीतम जी की अलमारी में इसे देखा जाए तो ऐसे कॉम्पोजिशंस बहुत कम है, ऐसे रिदम, ऐसा बीट स्ट्रक्चर जो है, रिदम जो कॉम्पोजिशन का स्ट्रक्चर जो है ना, वो ऐसा ये यूजुअली नहीं बनाते हैं प्रीतम जी। ये ए आर रहमान जी की कैटेगरी का स्ट्रक्चर है, कॉम्पोजिशन स्ट्रक्चर है। तो मुझे तो लगा था कि ये ए आर रहमान जी का गाना है, वैसा ही बहुत लग रहा है ये गाना, बहुत ही हटके, बहुत ही थोड़ा सा नॉट ऑन योर फेस कि हाँ ये हमने राइम बनाई है, ये बनाई है, ये बनाई है। थोड़ा सा सुन के थोड़ा सा सोचना पड़ता है गाने को कि अच्छा अच्छा ऐसा ऐसे ऐसे कॉम्पोजिशन बनाई है, ऐसे राइम बिठाई है। तो ये ए आर रहमान जी के गानों में होता है, ये प्रीतम जी के गानों में नहीं होता है उतना। तो ये वैसा गाना है कि ए आर रहमान जी की कैटेगरी का लग रहा है ये गाना। तो for that it's a very good job, very well done job by Pritam. और वो तो कुछ नया हमें सुनाते ही रहते हैं और यहाँ पे भी सुना दिया उन्होंने। तो yeah it's a very different and good song. Okay, very well, that's very nice. और ठीक है, फिर अगले टॉपिक पे आते हैं अब हम। INDIAN IDOL पे बात करते हैं अब हम। हाँ, अब आया ना मतलब का टॉपिक। जो लेटेस्ट एडिशन इनका आया है, उनका जजेस पैनल पूरा चेंज हो गया। पूरा तो नहीं, खैर दो जज जजेस चेंज हुए हैं, कुमार सानू और श्रेया घोषाल जी आई हैं और विशाल ददलानी हैं ही हैं। और इस सीज़न एक क्लिप बहुत वायरल हो रही है, जो ब्लाइंड गर्ल हैं उनका एक ऑडिशन क्लिप बहुत वायरल हुआ है और उसमें श्रेया घोषाल जी जो है रो रही हैं। तो आप ये बताइए मुझे कि क्या ये वही टीआरपी बेस्ड शो होने वाला है या फिर जिस तरह से श्रेया घोषाल जी रो रही हैं, क्या वैसे ही जैसे जज रोया करते थे, जैसे नेहा कक्कर रोया करती थी, क्या वैसे ही श्रेया घोषाल जी को भी रुलाया जा रहा है यहाँ पे ज़बरदस्ती करके हैं और ऐसे कंटेस्टेंट को जानबूझ के लिया गया है कि टीआरपी मिले जिससे? आप ये बताइए कि क्या रियलिटी शो ये अभी भी वही शो है जो रियलिटी शो हुआ करता था या फिर अब सच में कुछ रियलिटी वाला रहा नहीं है? I would say कि मिक्स्ड फीलिंग्स है मेरी इस चीज़ को लेके। एक बात तो ये है कि जितने भी पोस्ट्स मैंने देखे हैं इस वीडियो से रिलेटेड, उसमें लोग blind girl, blind girl audition, blind girl sings like this, ये ब्लाइंड गर्ल के नाम से एक तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर किया जा रहा है। ब्लाइंड गर्ल का टैग दे के नाम है भाई उस लड़की का, उसको उसके नाम से क्यों नहीं कर रहे तुम पॉपुलर? कौन जानता है उस लड़की का नाम, मुझे ये बताओ। कितने आप जानते हो? नहीं जानते। ये मुझे अजीब लगती है, ये लोग व्यूज़ को नज़र में रख के पोस्ट करते हैं चीज़ें। तो साफ नज़र आ रहा है कि आप व्यूज़ मांग रहे हो, ब्लाइंड गर्ल लिख के आप व्यूज़ मांगना चाह रहे हो। और दूसरी बात, श्रेया घोषाल जी रो पड़ी, तो क्या श्रेया घोषाल जी भी एक्टिंग में घुस गई हैं, नेहा कक्कड़ बन रही हैं क्या? ये तो ऐसा नहीं है। देखिए, ब्लाइंड गर्ल और इतना सुंदर गाया है उन्होंने, it is a heavy thing to absorb, ये कोई छोटी बात है नहीं। तो कोई भी बंदा हो जाएगा इमोशनल, इतना अच्छा गाए कोई लड़की। और क्योंकि ये वो नहीं है कि मैं मैं गरीब हूँ या ये हूँ वो हूँ, है बहुत दिक्कतें चल रही हैं। It's a bigger thing, it's a naturally heavy thing to absorb. इसमें किसी भी इंसान जिसके अंदर इंसान है उसको रोना आ जाएगा। तो it's not कि ये कोई नेहा कक्कड़ बन रही है या फिर है ओवर एक्टिंग, ऐसा कुछ नहीं है। ये नेचुरल चीज़ है, ये नेचुरल इमोशन है और वो आप देख सकते हैं स्क्रीन में, ये नज़र आ रहा है कि वो सचमुच दुखी हैं उस चीज़ को सुन के। मतलब दुखी in the sense it's a heavy thing, बस यही है। <clears throat> अब देखो रही बात इस बार के INDIAN IDOL की कि ये जेन्युइन होगा या नहीं होगा। मेरे हिसाब से जेन्युइन होना तो चाहिए, क्योंकि <laughs> जेन्युइन तो यार सिर्फ जज बदल लेने से जेन्युइन नहीं हो जाता है। प्रोडक्शन वही है, प्रोड्यूसर वही है और विजन वही है जो शो है उसका। रियलिटी शोज से हम बहुत दूर आ चुके हैं, अब रियलिटी नहीं रही है। और ये जो कंटेस्टेंट हैं, जो ब्लाइंड कंटेस्टेंट हैं, ये पहले भी आ चुकी हैं मेरे ख्याल से रीजनल रियलिटी शोज़ में। तो ऑलरेडी पॉपुलर लोगों को लिया जा रहा है, रिस्क नहीं लिया जा रहा है और आज भी नए लोगों को मौका बहुत कम दिया जा रहा है। तो ये तो चल ही रहा है। तो मैं रियलिटी शो तो मैं अभी भी नहीं कहूँगा। एंड हाँ, इनको मौका दिया है तो I hope कि ये इस विजन से ना किया गया हो कि टीआरपी मिलेगी, टीआरपी लेंगे हम, एंड में ये ना हो कि आगे तक ले गए, latest episode, last episode, final episode तक लेके गए, फिर फाइनल में निकाल दिया।
और लेके सिर्फ टीआरपी के लिए लेके गए तुम कि व्यूज़ आ रहे हैं, लोग देख रहे हैं, इसी लड़की की वजह से सपोर्ट करेंगे इसको, फिर एंड में हरा दिया। ये ना हो तो अच्छा है। I hope ये ईविल विजन जो है ये चैनल का ना रहे और सच्चाई के साथ जो भी कंटेस्टेंट उन्होंने लिए हैं वो टैलेंट बेस्ड ही रहे ये शो, फालतू की चीज़ें ना हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट वो तो खैर एंटरटेनमेंट चैनल है, एंटरटेनमेंट का सीरियल है तो वो तो करेंगे ही, उसमें कोई दो राय नहीं है। बट या यही मेरे थॉट्स हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। ऑल राइट ओजेश, तो यहीं पे हम ये पॉडकास्ट एंड करते हैं और बहुत अच्छा लगा आपसे इन सब टॉपिक्स पे बात करके। जी बिल्कुल एकदम मज़ा आ गया। पहाड़ों में जाने की सोच रहा था मज़े लेने के लिए, बट अब कोई ज़रूरत नहीं, आपने इतना मज़ा दे दिया इस शो में बुला के, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। आई मीन धन्यवाद, ठीक है आए आप इस शो में, बहुत बड़ा काम तो नहीं कर दिया लेकिन आए। Thank you so much for coming and yeah we will see you guys next time in another podcast. जी हाँ बिल्कुल, आपने शोभा बढ़ा दी इस शो पे आके। शोभा मेरी पड़ोसन बहुत छोटी थी और अबे ओ कॉमेडी नाइट डिलीट कर दूंगा।